हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम पाइथागोरस प्रमेय को सीखेंगे। फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय सीखने से पहले आपको ये बात पता होना चाहिए कि पाइथागोरस प्रमेय किस त्रिभुज में लगता है। तो फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग हमेशा समकोण त्रिभुज में करते हैं। समकोण त्रिभुज का मतलब होता है कि जिसका एक कोण नब्बे अंश का हो। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एक समकोण त्रिभुज बनाए हैं, इसमें एक कोण नब्बे अंश का है। फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय में आपकी तीन भुजाएं आपको पता होना चाहिए कि कर्ण क्या है, लंब क्या है और आधार क्या है। तो फ्रेंड्स, पहले इसमें आपको सिखाते हैं कि कर्ण किसको कहते हैं। फ्रेंड्स, नब्बे अंश के सामने की जो भुजा होगी हमेशा आपका कर्ण कहलाता है। नब्बे अंश के सामने की भुजा हमेशा कर्ण कहलाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे इसको यदि हम थीटा लेते हैं तो थीटा जो कोण होता है इसके सामने की भुजा हमेशा लंब कहलाता है और जो एक शेष भुजा बचती है अर्थात जिस पे ये वाला कोण बना होता है उसे हम आधार कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इतनी बात आपको पता चल गया होगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला क्या होता है, फिर इस पे हम एक दो एग्जाम्पल भी लगाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है फ्रेंड्स, और पाइथागोरस प्रमेय का मेन फार्मूला होता है, देखिए सबसे लंबी भुजा कर्ण यानी कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। ये आपका क्या होता है फ्रेंड्स, मेन फार्मूला होता है। तो फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय का कोई फार्मूला पूछे तो आपका होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। फ्रेंड्स, चलिए इस पे एक दो एग्जाम्पल हल करते हैं। आपके सामने पहला प्रश्न है, यदि कर्ण बराबर पाँच सेंटीमीटर तथा आधार आपका चार सेंटीमीटर हो तो इसमें आपको लंब ज्ञात करना है। फ्रेंड्स देखिए, इस प्रकार के जब भी सवाल मिले तो आपको क्या करना है, हमेशा पाइथागोरस प्रमेय लगाना है। तो यहाँ पे लिखेंगे हल और यहाँ पे लिखेंगे आप पाइथागोरस प्रमेय। ठीक है फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय। ठीक है, आपका पाइथागोरस प्रमेय फार्मूला क्या है फ्रेंड्स, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका कर्ण दिया है पाँच, तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच, इस पे स्क्वायर है तो स्क्वायर बना लीजिए यानी कि वर्ग बना लीजिए, बराबर आधार क्या है चार है तो यहाँ पे चार लिखेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आधार लिखा है चार और यहाँ पे आपको लंब पूछ रहा है तो प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पाँच का स्क्वायर का मतलब होता है, देखिए फ्रेंड्स पाँच का स्क्वायर का मतलब ये होता है कि पाँच गुणे पाँच, यानी इसमें गुणा करेंगे तो पचाह पच्चीस होगा। तो यहाँ पे आपको पाँच के स्क्वायर का मान आया पचाह पच्चीस, और चार का स्क्वायर इसी प्रकार निकालेंगे तो चार चौक को सोलह होगा, दो बार गुणा करेंगे तो। देखिए लंब का स्क्वायर, हमको लंब ज्ञात करना है फ्रेंड्स, तो अंक हमेशा एक साइड होना चाहिए। तो इस सोलह की इधर पक्षांतर कर लीजिए, तो यहाँ पे पच्चीस है, सोलह की इधर पक्षांतर करेंगे तो ये सोलह इधर आके माइनस सोलह हो जाएगा और बराबर कितना हो जाएगा लंब का स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए पच्चीस में सोलह घटाएंगे नौ बचेगा, यहाँ पे लंब आ गया आपका। ठीक है, अब देखिए यहाँ से स्क्वायर हटाना है आपको, तो लिखेंगे दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, लेने पर। देखिए फ्रेंड्स जब करणी लेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ बनाएंगे और इस तरह करणी बना लेंगे। ठीक है, और बराबर यहाँ पे लंब लिखेंगे और यहाँ पे इसका करणी बना लेंगे। ठीक है, देखिए नौ का वर्गमूल कितना होता है फ्रेंड्स, नौ का वर्गमूल होता है आपका तीन, और यहाँ लंब का स्क्वायर तो यहाँ पे एक बार लंब निकल जाएगा और यही आपका क्या होगा फ्रेंड्स, लंब। लंब कितना आया फ्रेंड्स, तीन, और सेंटीमीटर में दिया तो सेंटीमीटर यहाँ पे लिख लेंगे। तो यहाँ पे लंब आपका कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, तीन सेंटीमीटर, और यही आपका आंसर होगा। चलिए एक और सवाल लगाते हैं जिससे आपका किसी प्रकार का डाउट होगा तो वो भी क्लियर हो जाएगा। आपका अगला सवाल है फ्रेंड्स, एक समकोण त्रिभुज में आधार 12 सेंटीमीटर तथा लंब 5 सेंटीमीटर हो तो आपको कर्ण ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स अब फिर हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला अभी ऊपर बताएं और समझाएं भी हैं कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर और प्लस लंब का स्क्वायर कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपको कर्ण ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे कर्ण ज्ञात करना है तो यहाँ पे लिखेंगे कर्ण का स्क्वायर, आधार कितना दिया है फ्रेंड्स, देखिए आधार दिया है बारह, तो यहाँ पे बारह लिखेंगे और बारह का स्क्वायर कर लेंगे प्लस यहाँ पे लंब कितना दिया है पाँच, तो यहाँ पे पाँच का स्क्वायर करेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कर्ण ज्ञात करना है आपको, तो कर्ण का स्क्वायर और बारह के स्क्वायर मतलब होता है बारह गुणे बारह, दो बार गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस। इसी प्रकार पाँच का स्क्वायर करेंगे, पाँच गुणे पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा पचास पच्चीस। देखिए फ्रेंड्स कर्ण का स्क्वायर, अब एक सौ चौवालीस में पच्चीस जोड़ दीजिए तो आपका वन सिक्स नाइन एक सौ उनहत्तर होगा। अब यहाँ से हमको कर्ण ज्ञात करना है, तो यहाँ से ये रू स्क्वायर हटाने के लिए अब क्या करते हैं, यहाँ पर लिखना पड़ेगा आपको कि दोनों पक्षों का रूट लेने पर, यानी अर्थात कड़ी लेने पर, तो डायरेक्ट फ्रेंड्स यहाँ से हम ले लेते हैं। देखिए कड़ी लेंगे दोनों पक्षों का तो यहाँ से कर्ण, कर्ण निकल जाएगा आपका।
दो बार कर्ण है तो एक कर्ण बाहर निकल जाएगा, ठीक है। एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना होता है फ्रेंड्स, तेरह होता है, और यही तेरह सेंटीमीटर आपका क्या होगा फ्रेंड्स, आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हम पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करते हैं। फ्रेंड्स इस प्रकार के सवाल में हमेशा तीन भुजाओं में से, जैसे कर्ण, आधार, इन तीनों भुजाओं में से दो भुजा देगा और तीसरी भुजा पूछेगा। इस पे आपको दो एग्जाम्पल भी समझा दिए हैं। यदि आपको अभी भी किसी प्रकार का डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, इसका आंसर हम आपको ज़रूर देंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।